कल आपका कॉलर पकड़कर कहेंगे कि हमारी भागीदारी कहाँ है, हमारी हिस्सेदारी कहाँ है।
हम्म। हाँ।
मैं कह रहा हूं कि पांच हजार नहीं पांच लाख करोड़ अगर खर्च होता है तो जाति आधारित जनगणना होना चाहिए।
हम्म।
जिस समाज के लोगों को पानी पीने का अधिकार नहीं, जिस समाज की महिलाओं को छाती ढकने का अधिकार नहीं दिया गया, जिस समाज के लोगों को मूछ रखने का अधिकार नहीं दिया गया, कपड़ा पहनने का अधिकार नहीं दिया गया, पढ़ने का अधिकार नहीं दिया गया, उस समाज के लोगों को आप कैसे इन लोगों से बर्दाश्त होगा कि वो अब हमसे बराबरी करेगा?
हम्म। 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 अरे कह रहा है ना।
चप्पल नहीं। हाँ, अरे बुढ़ैया, अरे कुर्मिया, अरे ज्यादा गुबलवा, अरे आहिरा, अरे गुबलवा, ऐसे साढ़े चार सौ करोड़ का म्यूजियम बन सकता था, किसका स्वाभिमान वापस आया?
हाँ, अरे ठठेरवा है ना। हाँ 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 अहिरा, हाँ हाँ हम्म।
साढ़े चार सौ पांच सौ करोड़ का गांधी मैदान में एक सभागार बन सकता था, साढ़े तीन हजार करोड़ की देश के अंदर मूर्ति बन सकती थी, मगर पांच रुपया अगर खर्च करके अगर इस देश के अस्सी पचासी प्रतिशत लोगों का स्वाभिमान वापस किया जा सकता है।
साढ़े तीन हजार करोड़ का मूर्ति बना। जिसने पूस की रात देखी नहीं वो हल्कू का दर्द क्या जाने, इनका कहना है। पूस की रात एक चद्दर और एक चद्दर में इंसान और कुत्ता दोनों जो है, इस बार हम कुत्ता बोल रहे हैं, इंसान और कुत्ता जो है वो एक साथ सोता है खेत की रखवाली में। इसलिए कहा जा रहा है कि जिसने पूस की रात यानी जो ठंड है वो महसूस की ही नहीं, वो हल्कू का दर्द नहीं जानेगा।
जिन लोगों ने इन समाज को, लोगों एस टी समाज और ओबीसी समाज के लोगों को गुलाम समझा, आज उन लोगों के पेट में दर्द होगा सन्नी जी, और निश्चित रूप से होगा।
हम्म। हम्म।
और एस टी, एस सी और ओबीसी तबके के लोगों को इस देश के अंदर जानवरों से बदतर जिंदगी जीने पे मजबूर किया गया है।
हम्म।
आप एक तरफ कह रहे हैं कि एक को पूरा संसाधन दिया जाए और दूसरी तरफ एक कह रहे हैं कि गरीब को उसको संसाधन नहीं मिल रहा है, और आप कह रहे हैं कि पैरेलल एग्जाम होगा, पैरेलल नंबर की बात होगी,
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। और फिर मेरिट साबित कीजिए।
और फिर मेरिट साबित कीजिए, तो आप तो पहले ही दोगलापन कर रहे हैं ना।
हाँ। हम्म।
जो दो करोड़ रोजगार की बात करके सरकार आई, उसने रोजगार दिया या रोजगार छीना?
तो मंदिर दे रहा है ना।
हाँ, तो मंदिर दीजिए, जाके मंदिर के बाहर बैठ के भीख मांगिएगा।
जातीय जनगणना को लेकर के घोषणा हो गया है कि 500 करोड़ रुपए खर्च करके जातीय जनगणना होगी। उसके बाद अलग-अलग प्रतिक्रिया आ रही हैं। पप्पू यादव ने भी जो है एक तरह से प्रक्रिया दी। पप्पू यादव का स्टैंड क्या है उनके प्रवक्ता से जानेंगे। सहान परवेज है, उनके प्रदेश प्रवक्ता हैं। जातीय जनगणना क्या स्टैंड है आप लोग का?
देखिए, जन अधिकार पार्टी और हमारे नेता माननीय पप्पू यादव जी <clears throat> जातीय जनगणना के सदैव पक्ष में रहे हैं और हम, हमारी पार्टी जातीय जनगणना की पक्षधर है।
हाँ। हम्म।
हमारी पार्टी का मानना है कि बिहार और केवल बिहार में ही नहीं, जातीय जनगणना का इस पूरे देश के अंदर जातीय आधारित जनगणना होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देता हूं कि आपने आज, कम से कम आज इतने लंबे समय के बाद कम से कम आज आपकी नींद खुली और आपने जातीय आधारित जनगणना कराने का काम किया।
हम्म। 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 हम्म।
और जातीय आधारित जनगणना इस देश के लिए बहुत जरूरी है।
हम्म। कई विरोध हो रहे हैं।
देखिए, पेट में दर्द तो लोगों को होगा।
हम्म।
ये वही लोग हैं जिन लोगों के द्वारा एक समाज का शोषण होता आया।
हम्म।
ये ओबीसी समाज, एससी एसटी समाज, एससी समाज, एसटी समाज का जो सामाजिक शोषण होता आया, और जिन लोगों ने सामाजिक शोषण किया, जिन लोगों ने इन समाज को, लोगों, एसटी समाज और ओबीसी समाज के लोगों को गुलाम समझा, आज उन लोगों के पेट में दर्द होगा सन्नी जी, और निश्चित रूप से होगा।
हम्म। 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 हम्म।
ये जाति आधारित जनगणना के द्वारा आप उस पिछड़े लोगों को, सामाजिक पिछड़ेपन को दूर कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और कुछ लोगों की खबर से चल रही है 500 करोड़ रुपया खर्च होगा। अगर 500 करोड़ रुपया खर्च करके, मैं ये पूछता हूं कि जो लोग ये कह रहे हैं कि 500 करोड़ रुपया खर्च होगा, मैं कह रहा हूं कि 5000 नहीं 5 लाख करोड़ अगर खर्च होता है तो जाति आधारित जनगणना होना चाहिए।
हम्म। हम्म। लेकिन देखिए 500 करोड़ का जो तर्क है उसमें ये नहीं कह रहे हैं कि इसी पे खर्च हो। उनका कहना है, जो भी लोग विरोध कर रहे हैं या जो भी अपना बात रख रहे हैं, उनका कहना है कि 500 करोड़ में और चीजें भी तो हो सकती थी, जातीय जनगणना पे खर्च क्यों?
नहीं, साढ़े चार सौ करोड़ का म्यूजियम बन सकता था, किसका स्वाभिमान वापस आया?
हम्म।
साढ़े चार सौ पांच सौ करोड़ का गांधी मैदान में एक सभागार बन सकता था।
साढ़े तीन हजार करोड़ का मूर्ति बना।
साढ़े तीन हजार करोड़ की देश के अंदर मूर्ति बन सकती थी, मगर पांच रुपया अगर खर्च करके अगर देश के अस्सी पचासी प्रतिशत लोगों का स्वाभिमान वापस किया जा सकता है तो 500 करोड़ में सरकार हिल जाएगी।
हम्म। स्वाभिमान का थोड़ा परिभाषित कीजिए।
आप समझिए कि इस देश के अंदर जो ओबीसी समाज के लोग हैं, बहुत बड़ा तबका इस देश को ओबीसी का तबका है।
हाँ। हम्म। हम्म।
इस देश के अंदर बहुत बड़ा तबका एससी और एसटी तबका है।
हाँ।
इन एसटी और एसटी, एससी और ओबीसी तबके के लोगों को इस देश के अंदर जानवरों से बदतर जिंदगी जीने पे मजबूर किया गया है।
हम्म।
और आज तक कम से कम आज भी कम से कम कुछ तो कृपा रही बाबा साहब अंबेडकर की, जिन्होंने संविधान के द्वारा हम लोगों का संरक्षण किया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद भी हम लोगों का शोषण होता आया। आजाद भारत के बाद भी इस समाज के, हमारे समाज के लोगों का शोषण होता आया है और आज भी हो रहा है। हमें बराबरी में बैठने का अधिकार नहीं मिला।
हम्म।
आर्थिक पिछड़ापन सन्नी जी अब दर्द झेल सकता है, लोग दो रोटी के बिना सो सकता है, पेट में पत्थर बांध के जिंदगी जी सकता है, मगर समाज में अपमानित होकर लोग जिंदगी जीने जीना मुश्किल हो जाता है।
हाँ। हम्म।
जब आप किसी पिछड़े समाज के लोगों को देखेंगे, उसके साथ कैसा दुर्व्यवहार किया जाता है, डरे सहमे रहते उनको कैसे पुकारा जाता है, अरे फलनवा, रे फलनवा, रे वो जातीय सूचक शब्द बोल के।
डरे सहमे रहते हैं, जा, जाति को लेके। हम्म।
ये कोई नई बात है,
अहिर बिलार।
ये कोई नई बात तो नहीं है।
हाँ। हाँ।
तो मैं ये कह रहा हूं कि अगर 500 करोड़ रुपया लगता है कि इस बिहार के अंदर बिहार की अधिकांश जनता को अगर इस जातीय जनगणना पर 500 करोड़ खर्च कर कर अगर स्वाभिमान लौटाया जा सकता है तो बिल्कुल लौटाया जाना चाहिए।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
और 500 करोड़ नहीं, 5000 करोड़, 5000 करोड़ भी नहीं, 5 लाख करोड़ अगर खर्च होता है तो इस बिहार के 80-85% लोगों का स्वाभिमान वापस होना चाहिए।
हम्म।
जन अधिकार पार्टी और शहान परवेज उसके पक्ष में खड़ा रहेगा।
राजनीतिक क्या मदद होगी? सामाजिक तो आपने बता दिया। कहीं आप लोग का जो आपके जो नेता हैं पप्पू यादव, कहा गया कई आर्टिकल आए कि बिहार में 27 परसेंट आरक्षण का लाभ यादव कुर्मी और कुशवाहा ले रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि आप लोग का जो है एक तरह से जमीनें खसक जाए, कोई नया नेता ना उभर के चलाए किसी और समाज के।
ये जातीय जनगणना इसीलिए कराया जा रहा है कि कुछ नए लोग उभर कर आए और जन अधिकार पार्टी और हमारे नेता माननीय पप्पू यादव इन चीजों से नहीं डरते।
हम्म। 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 हम्म।
हमारी पार्टी का स्पष्ट मानना है, अगर आपके अंदर क्षमता है, आपके अंदर कर्म, कर्म करने की हिम्मत है, सलाहियत है, साहस है, कोई आपका जगह नहीं ले सकता, आप लोगों का जगह ले सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और हमारे नेता माननीय पप्पू यादव जी एक प्रेरक हैं, जिस प्रकार से उन्होंने जन सेवा करके पूरे बिहार को दिखाया है।
हम्म।
आज के आज के समय में किसी नेता से इतनी अपेक्षा बिहार की जनता नहीं करती है, तो जन अधिकार पार्टी और माननीय पप्पू यादव जी हमारे नेताजी ये मानते हैं कि बिहार में ऐसे अनेक पप्पू यादव पैदा हों, हम उनका स्वागत करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
और यही तो जाति आधारित जनगणना का सबसे बड़ा फायदा नजर आएगा सन्नी जी आपको, कि वो जो दूर में बैठा हुआ लोग, अंतिम पंक्ति में बैठा हुआ लोग, वो भी हिम्मत कर सकेगा कि आप राजनीति में सक्रिय भूमिका निभा सके।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमको जातीय जनगणना के द्वारा राजनैतिक भागीदारी, शैक्षणिक भागीदारी, आर्थिक भागीदारी
शैक्षणिक तो है नहीं सर। सरकार का रिपोर्ट है कि अगर विश्वविद्यालय सेंट्रल यूनिवर्सिटी को छोड़ मतलब देखा जाए तो एकदम रेयर केस है कि वहाँ ओबीसी प्रोफेसर है, और उसमें तो अगर थोड़ा बहुत जोर दिया जाए तो कुशवाहा मिल जाएंगे, यादव समाज से मिल जाएंगे, गुप्ता समाज से मिल जाएंगे, ठठेरा ढो ठठेरा कहार बढ़ी ये सब तो है ही नहीं है।
नहीं है। क्यों नहीं है?
क्यों नहीं? आप बताइए क्यों नहीं है?
क्यों नहीं है?
हाँ।
यही तो, यही तो था।
हम्म।
आज जातीय जनगणना की मांग क्यों उठी?
हाँ।
ये इसी कारण उठी कि बिहार के अंदर जब सरकारी स्कूलों को जानबूझकर या पूरे देश के अंदर सरकारी विद्यालयों की हालत खराब रखी गई, सरकारी अस्पतालों की हालात खराब रखी गई, क्योंकि आप समझिए कि रिक्शा वाला अपने बाल बच्चों को कहाँ पढ़ाएगा?
हम्म। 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 हम्म।
कॉन्वेंट में।
सरकारी में पढ़ाएगा?
कॉन्वेंट में पढ़ाएगा?
हाँ।
नहीं पढ़ाएगा, क्योंकि उसके पास पैसा नहीं है।
नहीं पढ़ाएगा। हाँ। हम्म।
तो जब आप पढ़ेंगे नहीं तो आप माइक पकड़ के यहाँ खड़े कैसे हो जाएंगे?
हम्म।
अगर 100 में एक आध हजार लोगों में से एक आध लोग कोई राजेंद्र प्रसाद बन सके कि गरीबी में पढ़ के आगे निकल जाए।
अपवाद। हाँ। हाँ। हाँ।
आप एक तरफ कह रहे हैं कि एक को पूरा संसाधन दिया जाए और दूसरी तरफ एक कह रहे हैं कि गरीब को उसको संसाधन नहीं मिल रहा है, और आप कह रहे हैं कि पैरेलल एग्जाम होगा, पैरेलल नंबर की बात होगी,
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। और फिर मेरिट साबित कीजिए।
और फिर मेरिट साबित कीजिए, तो आप तो पहले ही दोगलापन कर रहे हैं ना।
हाँ। हम्म।
उसके पास पढ़ने का और <clears throat> साधन नहीं है।
हाँ।
तो मेरा ये मानना है कि बिहार के अंदर और पूरे देश के अंदर ये जो सरकारी विद्यालयों का और अस्पतालों की हालत जो खराब है, वो जानबूझकर खराब रखी गई।
हम्म। हाँ। लेकिन सरकार पे भी तो सवाल उठेगी ना कि क्यों नहीं आपने ठीक किया।
ये आज तक ठीक हुआ है क्या?
हाँ।
आप बताइए कि बिहार में कौन ऐसा सरकारी विद्यालय है जो आपकी नजर में हो, आपके चैनल की नजर में हो, जहां प्रॉपर पढ़ाई होती हो, जहां प्रॉपर शिक्षक हो?
हम्म। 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 पढ़ाई होगी तो प्राइवेट स्कूल कैसे चलेगा?
तो मैंने बोला ना कि प्राइवेट स्कूल में आप अपने बच्चों को नहीं भेज पाएंगे क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
मैंने ये कहा कि जातीय जनगणना करा लीजिए, तो जातीय जनगणना से लोग को प्रॉब्लम हो रही है।
हम्म।
कुछ लोग कह रहे हैं कि आर्थिक जनगणना होना चाहिए, मैं भी कह रहा हूं कि आर्थिक जनगणना भी करा लीजिए।
हम्म। हम्म।
आप जाइए उठाकर पूछिए कि रोड के नीचे किनारे जो समोसा बेच रहा है, लिट्टी बेच रहा है, चाय बेच रहा है, रिक्शा चला रहा है, ठेला चला रहा है, दिहाड़ी मजदूर, पेंट करने वाला, साइकिल बनाने वाला, इसका जात पूछ के आइए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद आपको समझ में आएगा कि आर्थिक भागीदारी भी इस जातीय जनगणना से तय होगी और सामाजिक भागीदारी भी इस जातीय जनगणना से तय होगी।
हम्म।
आपने कई ऐसा उदाहरण देखा होगा।
आर्थिक गणना भी तो करेगी ना सरकार। सरकार ने तो कहा सामाजिक आर्थिक दोनों गणना होगी।
तो यही तो हम लोग चाहते थे कि कौन समाज कितना पीछे है, ये आप सामने लाइए ना।
हाँ। हाँ। हम्म।
कौन समाज कितना पीछे है, किस समाज में एजुकेशन रेट क्या है, किस समाज में पढ़े लिखे लोग, आपने कहा एक समाज का नाम इतना सारा ना, नाम बता दिया, इस समाज से कुछ नहीं, इस समाज से कोई आईपीएस नहीं, कई समाज से आईपीएस नहीं, केवल कुछ विशेष समाज के लोग ही आज आईएएस, आईपीएस और बड़े पदाधिकारी और बड़े पोजीशन से बैठे हैं।
हम्म। हाँ। नहीं है सर, नहीं है सर। हाँ, नहीं है। हाँ।
इसका मतलब क्या है और क्यों है?
हम्म। हम्म।
क्योंकि पिछले लोगों को न पढ़ने का साधन संसाधन नहीं मिल पा रहा है, इसी के कारण आप आपसे वो बराबरी नहीं कर पा रहा है।
हम्म। हम्म।
ये बात बहुत स्पष्ट है और बहुत क्लियर है और बहुत क्लियर शब्दों में ये समझ में आ रहा है लोगों को।
हम्म। लेकिन अब ये आ, सवाल हो रहा है सोशल मीडिया पे, एक तरह से वायरिंग चल रही है, एक तरह से कमेंट चल रहा है कि भाई इससे क्या हो जाएगा, इससे हो सकता है कि नौ महीने के बाद रोजगार मिल जाएगा लोगों को, नौ महीने के बाद सारा समस्या खत्म हो जाएगा बिहार का।
इन नौ महीने
कई पुष्पम प्रिया चौधरी किनका किनका ट्वीट आया है कि बिहार में जो है नया बीज डाला जा रहा है राजनीति का, इस पर आप लोग का क्या कहना है?
देखिए, मैंने बोला आपको कि ये आज जातीय जनगणना के ऊपर और किसी भी कारण से घुमा फिरा कर अगर जो लोग जातीय जनगणना का विरोध कर रहे हैं वो समझ लीजिए कि वो कौन लोग हैं और किस विचारधारा के लोग हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस देश के अंदर दो विचारधारा है, एक जो लोगों को गुलाम स्वीकार करता है और एक जो इस गुलामी से बाहर निकलना चाहता है, जो देश में इस गुलामी से बाहर निकलने वाला समाज है, उसका नेतृत्व कभी अंबेडकर साहब ने किया।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
अब अंबेडकर साहब ने संविधान की संरचना के माध्यम से हमारा संरक्षण करने का काम किया, नहीं तो आज स्थिति इससे भी कहीं बुरी होती।
हम्म। हम्म।
जिस समाज के लोगों को पानी पीने का अधिकार नहीं, जिस समाज की महिलाओं को छाती ढकने का अधिकार नहीं दिया गया, जिस समाज के लोगों को मूछ रखने का अधिकार नहीं दिया गया, कपड़ा पहनने का अधिकार नहीं दिया गया, पढ़ने का अधिकार नहीं दिया गया, उस समाज के लोगों को आप कैसे इन लोगों से बर्दाश्त होगा कि वो अब हमसे बराबरी करेगा?
हम्म। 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 हम्म।
आज जातीय आधारित जनगणना के द्वारा उन सब लोगों को इतनी शक्ति मिल जाएगी कि वो आपके कॉलर पकड़कर आपके आंख में आंख डालकर सवाल पूछेगा और आपसे बराबरी करेगा और आपके सामने बैठेगा।
हम्म। हाँ। हम्म। हो, हो सकता है कि बराबर का नेता भी बन जाए।
बिल्कुल बनेगा, बिल्कुल बनेगा,
हाँ। कोई तुरहा को ये नहीं करना पड़ेगा कि आ, मेरा जो नेतृत्व है कोई और करे, तुरहा खुद नेतृत्व करने के लिए तैयार हो जाएगा।
नहीं करे, नहीं करेगा, नहीं करेगा।
हाँ हाँ
मैं एक बात बता दे रहा हूं आपको कि मान्यवर कांशीराम जी ने यह कहा था कि भारत में जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
आप उतना तय कर लीजिए कि आप कितने, हम कितने, कौन कितना, उसके आधार पर उसका राजनीतिक भागीदारी तय कीजिए, उसका शैक्षणिक भागीदारी तय कीजिए, बजट में उसके अकॉर्डिंगली उसका प्रावधान लागू कीजिए।
हम्म। क्या लगता है अ, ये जो समस्या आया कि रोजगार नौ महीने बाद मिल जाएगा या कुछ मिल जाएगा, ये जो भी एक तरह से जाति जनगणना पे जो टिप्पणी हो रही है, उसका क्या जवाब है आपके पास?
नहीं, रोजगार आपने नब्बे सालों में नहीं दिया, आपने आप, आपकी सरकार आई बोल के दो करोड़ रोजगार देंगे, लोगों को रोजगार मिला नहीं मिला।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो ये जो बुद्धिजीवी जो आज रोजगार की बात कर रहे हैं जातीय जनगणना से जोड़कर, ये उन बुद्धिजीवियों से ये पूछिए कि जो दो करोड़ रोजगार की बात करके सरकार आई उसने रोजगार दिया या रोजगार छीना?
हम्म। हाँ। हाँ। तो मंदिर दे रहा है ना।
हाँ, तो मंदिर दीजिए जाके, मंदिर के बाहर बैठ के भीख मांगिएगा।
हाँ।
तो ये भीख मांगने वाला का भी जात जाके पूछ लीजिए एक बार सन्नी जी की भीख मांगने वाला का जात कौन सा है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि मंदिर बनाएंगे, मंदिर बनाएंगे तो हमको तो फायदा हो जाएगा, आप पुजारी हो जाएंगे, बहुत बहुत लोगों को बुरा लग जाएगा हमारी बात, मैं बोल दूंगा तो आप पुजारी बनेंगे।
सब बैकवर्ड है भाई, हम लोग का चापा हुआ। हाँ। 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 हम्म। हाँ। हाँ।
अब भीख मांगने वाला का जात जाके पूछ लीजिए तो मंदिर बनाने से फायदा किसको है, ये आप समझ लीजिए, समझ लीजिए ना आप।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, हम समझ रहे हैं भाई, घूमे हम लोग।
तो मंदिर बनेगा मगर रोजगार नहीं मिलेगा। आप जातीय आधारित जनगणना में रोजगार को घुसड़ने का जो बुद्धिजीवी जो काम कर रहे हैं ना, उन बुद्धिजीवियों से ये पूछ लीजिए।
हाँ। हाँ, पैसा पर भी बात हो रही है, बुद्धिजीवी लोग जो है पैसा पे बात कर, पाँच सौ करोड़।
हाँ, पांच सौ करोड़, पांच सौ करोड़ सरकार के लिए कुछ नहीं है।
हाँ। हाँ।
मैं ये कह रहा हूं कि अगर पांच सौ करोड़ की जगह पे पांच लाख करोड़ खर्चा होता है तो भारत के अस्सी परसेंट लोगों का स्वाभिमान वापस अगर होता है तो क्यों नहीं होना चाहिए।
हाँ। हम्म।
आप आप पिछड़े समाज के लोगों से जाकर पूछिए कि उसका क्या उसके साथ कैसा व्यवहार होता है, कैसे उसको पुकारा कैसे जाता है, पैर में चप्पल नहीं।
हम्म। हाँ। हम्म। रे कहड़ा है ना हाँ रे ठठेरवा है ना हाँ।
हाँ अरे बुढ़ैया, अरे कुर्मिया, अरे ज्यादा गुबलवा, अरे आहिरा, अरे गुबलवा, ऐसे तो आप समझ में आ जाएगा लोगों को ये दर्द किसका है।
हाँ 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 अहिरा हाँ हाँ। हम्म।
समाज, मैंने आपको बोला कि सामाजिक पिछड़ापन का दर्द आर्थिक पिछड़ापन से कहीं अधिक है।
हाँ हाँ।
मैं दो रोटी के बिना सो सकता हूं, मगर मैं बिना स्वाभिमान के नहीं जी सकता हूं।
हम्म। हम्म।
और माननीय नीतीश कुमार जी को बहुत बहुत धन्यवाद,
सबको धन्यवाद कि सिर्फ नीतीश कुमार को धन्यवाद, हाँ।
सबको धन्यवाद जो इस लड़ाई में शामिल हो रहे हैं, जो इस लड़ाई को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं, जो इस लड़ाई की शुरुआत किया, उन सब का धन्यवाद कि आज हम उन लोगों को, हम लोगों को जिसको जीने का अधिकार जिससे पूर्ण रूप से छीना जा चुका था, आपको जानवर से बुरा सलूक आपके साथ किया जा रहा था, आज वो लोग खड़ा हो गए हैं और खड़ा होकर सवाल और जवाब करने में सक्षम होंगे।
हाँ। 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 हम्म। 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 हाँ। हाँ। हाँ।
और कल आपका, आज नहीं कल, कल आपका कॉलर पकड़कर कहेंगे कि हमारी भागीदारी कहाँ है, हमारी हिस्सेदारी कहाँ है।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
ये बात आप सोच लीजिए। इसलिए इन लोगों को पेट में दर्द होगा,
ठीक है, ये तो हिंदू वर्ग का बात हो गया, थोड़ा सा और समय लेंगे। अब हम मुस्लिम समाज में भी चलाते हैं, शेख, सैयद, पठान जो भी बनते ही बनते हैं, जुला, पसमानदा या जो भी उनमें जो ओबीसी कैटेगरी की जाति है जिसमें आप भी शायद आते हैं, उसका क्या, वो कब तक शेख सैयद, अभी जो राज्यसभा गया है आरजेडी की तरफ से, सुने वो भी शेख या सैयद है, तो उनका पैमाना क्या होगा, उनकी, उनके लिए क्रांति कैसे होगी?
इसी से ना क्रांति हो जाएगी।
हाँ।
अब क्या लग रहा है कि अगर मुसलमानों में कैटेगराइजेशन है, ये आपको पहले से पता हो जाना चाहिए कि मुसलमानों में जाति आधारित कैटेगराइजेशन है, जनरल, ओबीसी और इस तरह का कैटेगराइजेशन है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो जब जाति आधारित जनगणना हो रही है तो कैटेगराइजेशन के आधार पर हो जाएगा।
हाँ। हाँ।
और जो लोग शोषण कर रहे हैं, मैं उन लोग, मैं किसी जात और धर्म के लोगों को नहीं बोल रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ जो लोग शोषण कर रहे हैं उसका विरोध होना चाहिए, क्योंकि ये मानवता के खिलाफ है।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
इंसान इंसान का गुलामी नहीं करेगा, एक इंसान एक इंसान के बराबरी में आंख में आंख डाल के बात करेगा।
हाँ। हाँ।
यही हमारा सपना है और इसी सपने को हम आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
हम्म।
इसमें कोई हिंदू होगा कोई मुस्लिम होगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं।
हम्म।
और ना मैं ये बात कह रहा हूं कि सारे अगड़े लोग हमारे दुश्मन हैं, मैं ये भी कह रहा हूं कि कुछ कुछ अगड़े लोग, कुछ अगड़े लोग,
हाँ। अगड़े में भी बात कर लेते हैं ना, आगरे में भी बात कर लेते हैं कि भाई लाला का प्रतिनिधित्व दिन पे दिन कम तो होते ही जा रहा है ना।
मैं कह रहा हूं कि जो अगड़े लोग, अगड़े लोगों में भी कैसे नेता आए, कैसे महापुरुष आए, समाज सुधारक आए, जिन्होंने पिछड़ेपन को दूर करने का मुहिम छेड़ा और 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 लोगों को इन इन चीज पीड़ा को समझने का काम किया, उन सभी लोगों को का हम धन्यवाद और स्वागत करते हैं।
हाँ। हाँ हाँ। अर्जुन सिंह है, बहुत सारे लोग हैं। हाँ। हाँ। हम्म।
और मैं आज भी उम्मीद करता हूं कि ये जो अगड़ेपन की बात और पिछड़ेपन की बात आज भी बहुत हद तक अगड़े समाज, जिसको आप स्वर्ण समाज कहते हैं, उस स्वर्ण समाज में भी कई ऐसे लोग हैं जो मानवता के पुजारी हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
वो जानते हैं और मानते हैं कि इंसानों के साथ जानवर से बदतर सलूक करना कोई धर्म नहीं होगा, कोई जात नहीं होगा और ये गलत होगा, और वो लोग भी विरोध करते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि ये लड़ाई सिर्फ की सिर्फ पिछड़ों की है, सिर्फ एससी की है, सिर्फ ओबीसी की है।
हाँ।
ये लड़ाई मानवता की है, मानवता की रक्षा की है, मानवता के स्वाभिमान की है।
हम्म।
एक इंसान बिना स्वाभिमान के इंसान नहीं है, उसका व्यक्तित्व नहीं है।
हाँ। अच्छा, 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 एक एक अनुमानित ये डर ये भी है कि जात पात बढ़ेगा या कुछ आपसी मतभेद होगा, लड़ाई होगी, ये भी एक सवाल है।
देखिए, लड़ाई होगी, लड़ाई तो घर घर में भी होती है, तो क्या घर में अब
हाँ। नहीं, मंडल के समय काफी लड़ाई हुआ था ना, लेकिन दस न, दस परसेंट आरक्षण के बाद लड़ाई नहीं हुआ।
लड़ाई अब नहीं हो रही?
हाँ, नहीं हुआ था, नहीं हुआ, हाँ, हाँ।
लड़ाई अब नहीं हो रही है। लड़ाई तब हो रही थी, लड़ाई अब हो रही है। लड़ाई होगी या किसी चीज का कोई भी इम्प्लीमेंटेशन का साइड इफेक्ट हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ये सरकार किसको कैसे नियंत्रित करती है, ये सरकार की जिम्मेदारी है कि सरकार इसकी इम्प्लीमेंटेशन में कितनी सीरियस रहती है और उसका नीयत कितना क्लियर है, उसकी नियति कितनी क्लियर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये इम्प्लीमेंटेशन में गड़बड़ी होगा तो ये काफ़ी सेंसिटिव मामला है, तो ऐसा साइड इफेक्ट हो सकता है, दिख सकता है।
हम्म। हम्म। वो जो कहा जा रहा है कि जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं इस मसले को या उनका अलग तर्क है, उन पर उनको भी एक तरह से समझाना एक बड़ी जिम्मेवारी है, उनको आप क्या बोलना चाहेंगे?
मैंने अभी बोला है कि <clears throat> जिन लोगों ने पूस की रात देखी नहीं, उनको हल्कू का दर्द क्या पता, क्या पता।
हाँ। हाँ। नहीं, नहीं पता। ठीक है।
और मैंने कहा कि अगड़े समाज में भी ऐसे कई लोग हैं जो इस बात का विरोध करते हैं कि इंसानों का शोषण जातीय आधार पर नहीं होना चाहिए।
हाँ। हम्म। हम्म। ठीक, ठीक है। तो सहान परवेज हैं, जिसने पूस की रात देखी नहीं वो हल्कू का दर्द क्या जाने, इनका कहना है। पूस की रात एक चद्दर और एक चद्दर में इंसान और कुत्ता दोनों जो है, इस बार हम कुत्ता बोल रहे हैं, इंसान और कुत्ता जो है वो एक साथ सोता है खेत की रखवाली में। इसलिए कहा जा रहा है कि जिसने पूस की रात यानी जो ठंड है वो महसूस की ही नहीं, वो हल्कू का दर्द नहीं जानेगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना सब्सक्राइब करना ना भूलें, माफ़ी चाहेंगे। Facebook पेज को लाइक फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।